है हम दोस्तो मैं आप इंजिनियर अमन सिंग और आप देखना शुरू कर चुके हैं क्रेड़ो क्लासिस देखे दोस्तो आज में बात करें प्रतिसत की प्रतिसत के टाइफ सेवन में आ चुके हैं और वह तानीस सो बीस मतों से हाल गया तो बताएं कि चुनाव में कुल कितने मत पड़े इस प्रकार से सवाल कई बार पूछे जाते हैं और आप बिल्कुल इसका एंसर लॉंग टाइप से देते हैं ठीक है जी? काफी आप टाइम ले लेते हैं ऐसे सवालोग करने में देखिए आज में आपको जो ट्रिक बताऊगा उससे आप बिल्कुल आसानी से ऐसे सवाल कर सके लिए तो आज समझते हैं पहले मैं बैसिक में बताता हूँ बैसिक क्यों बता रहा हूँ? आप जानते हैं कि मैं आपकी help करना चाटा हूँ ताकि आप यदि ऐसे सवाल में short trick भूल जाए तो आप फसे नहीं उसे basic से कर लें देखे basic क्या है जी class 8 standard का चीज है जी method 1 माना की cool मत पड़े x x का 42 प्रतिसर एक उमिदवार को मिला तो चलिए 42 expertise हो कितना मिला होगा ओ nhiinander 311 प्रतिसर सव मैं से 42 घटा देंगे 2 हुमिद वर थे एक को 42 प्रतिसर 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 तो उन सबसमेर 222 प्रतिसर प्रतिसर यानि x का 383 होगया जी अब क्या करेंगे जी यदि कोई इंसान जीतंसे यह जितना fantastic दोनों में एकस माइनशस ¿420 सो ब्राबर ये कितना आने वाला है यह आन्य वाला है 3 Mil count क्यूं आने बाला समझेगा कि इसे जितना बोट मिला X का अंधामन प्रतिशत मिला इसे कितना बोट मिला X का 42 प्रतिशत मिला और दोनों का अंतर कितना था 4320 यहाँ पर हम एक सोन गड़ेगे अंसर आ चुका होगा देखे समझेगा ध्यान से यहाँ पर हम लिख सकते हैं अंधामन x-45x, 16x बटे 100, तो 16x बटे 100, जो है, हमारते 420 के बरावर होगा, तो मैं directly इसको चलिए x बरावर लिख देता हूँ, 100 यहाँ पर गुना हो जाएगा, और यहाँ पर 16, डिवाइट में चला जाएगा, और यहाँ पर 4 जो के 16, और यहाँ आगया आपका 108, दस्वस्ती क्योंकि यहाँ 0 है, 4 इसको भी कांड़ते हैं, 270 और यहाँ पर आप देख सकते हैं, कि आगया answer आपका 27,000, यानि कुल मत आगया answer में 27,000, तो यह basic method यह बिल्कुल basic पंडा, इसको आप तो सिखना पड़ेगा चाहिए, दोनों चीज़ है, इसलिए क्योंकि इससे आपको mathematics में काफी confidence मिलता है, और दिवसरा method जो है, method 2, यह काफी आसान है जी, बिल्कुल last line को आप बिल्कुल सबसे पहले लिख सकेंगे, कैसे देखे समझेगा, कितने मतों से हार गया जो दिया हुआ है, कोई problem यहां पर दिया हुआ कितने मतों से हार गया, जो भी दिया हुआ data उसको उपर लिख देंगे, 43 हम लिखते हैं जी, कि इतने मतों से हार गया, ठीक है, अब हम देखें कितने प्रतिसत से हार गया, तो एक को 42 प्रतिसत मिला चलिए मैं यहां लिख देता हूँ आपको सुविधा के लिए वैसे यह सब लिखने की कोई जरूरत नहीं है आपको प्रैक्टिस करनी है बस 42 प्रतिसत एक को मिला तो दूसरा को कितना मिला अंठामन प्रतिसत जाहिशी बात है तो आप देखें कि कितना प्रतिसत का अंतर है यहां पर तो 42 और अंठामन में 16 प्रतिसत का अंतर है 16 प्रतिसत का अंतर था एक को मिला 42 प्रतिसत दूसरा को मिला 17 प्रतिसत यानि कितना का अंतर हुआ तो 16 प्रतिसत का अंतर था तो जो आंतर था वो भोड में अंतर था उपर लिख दिए और जो प्रतिसत में अंतर था उसको निचे लिख देंगे और गुना कर देंगे जो निकालना है क्या निकालना है कुल कितने मत पड़े तो कुल कितने मत पड़े तो 100 से गुना करेंगे 100 प्रतिसत से गुना करेंगे यानि कि यहां ठामन से हम गुना कर देते हारने वाले कितने मत प्राप्त किये तो हारने वाले कितने प्रतिसत मत प्राप्त किये 42 प्रतिसत मत प्राप्त किये यह हमारा मतर 2 है समझ चुके हैं कहां से आया ट्रिक क्या है समझ चुके हैं अब हम चलते हैं next question पर देखते हैं ऐसे सवालों को जो इससे थोड़ा different है लेकिन इसी method से कैसे किया जा सकता है दोस्तों हम आच के हैं question number 2 पर देखी इस question से हम काफी सारे doubts क्लियर कर लेंगे देखें कैसे एक चुनाओं में दो ही उमिदवार थे फिर से दो ही उमिदवार थे जी इसमें 20% मतों का पर्योग नहीं किया गया ध्यान दिजेगा 20% मतों का पर्योग नहीं किया गया यानि इस चुनाओं में 20% लोग सो लोग यदि मान लिजे गाव में थे तो बीस लोग भोट नहीं दे पाए हो सकता कहीं बाहर थे या हो सकता उनकी तवियत खाथी या हो सकता वो जागरूप नहीं थे और भोट देने नहीं गए बाकी जो मत पड़े ए ने परियोग किये गए मतों का जो मत पड़े जो मत परियोग किये गए उसका 40% मत परावट किया ए 40% मत परावट किया किसका जो वोट पड़ा उसका तथा 1600 मतों से चुनाओ हाल गया और 1600 मतों से 1600 मतों से चुनाओ हाल गया तो बताएं कि बी को कुल कितना मत परावट हुआ कि 20 प्रतिसत पर्योग नहीं किये गए 20 प्रतिसत तो बात ही नहीं करना जी अब हम आगया 80 प्रतिसत में अब ध्यान दिजी गए 80 प्रतिसत में 40 प्रतिसत किसको मिला A को मिला, यहां दिख लेते हैं, A को मिला 40%, B को कितना मिला होगा, जानी सा बात है, 60%, A को यदि 40% मत प्राप्त होगा, तो B को कितना मत प्राप्त हुआ हो, 60%, यहां पर आपको निकालना क्या है, कि B को कितना मत प्राप्त हुआ, यानि कि देखें सबसे पहले यहां पर यदि 100 भोट था तो 20 भोट तो पहले ही निकल गया यहां पर बच गया हो 80 भोट अब 80 भोट में 40 परसेंट इसको मिला 60 परसेंट इसको मिला जैसी बाथ है तो 80 का 40 परसेंट यह बन गया 32 प्रतिसत और यह 80 का 60 परसेंट यानि कि बन गया 48 प्रतिसत ध्यान दिजेगा 80 का 40 प्रतिसत ये बन गया 32 अस्य का ये शा़ट बन गया 48 तो दोस्तों अध्यान देने वाली बात यह है कि कितना प्रतिसद का डिफ्रेंस फॉा जी तो यहाँ पर आप देख सकते हैं फिर से 16 प्रतिसद का अंतर हुआ ठीक है यानि कि 32 और आप नहीं कितना प्रतिसत का अंतर है, 16 प्रतिसत का और कितना भोट का अंतर है आप देख सकते हैं कि जो 1600 मतों से यह चुनाव हार गया यानि कि कितना से हारा, 1600 से अंतर दिया हुआ, तो यहां पर आप चलिए डायरेक्ट लिक देंगे, 1600 अंतर को और बटे कितना प्रतिसत का अंतर है, 16 प्रतिसत का, तो 16 गुनाव, निकालना क्या है, बी को कुल कितना मत प्राप्त हुआ, बी को कितना मत प्राप्त हुआ, बी को कितना मत प्राप्त हुआ जी, 48 प्रतिसत, यह उपर वाला बात नहीं करना है, द्यान दिजेगा, क्योंकि कि इसमें से 20 प्रतिसक वोट पढ़ा ही है तो आप पहले ही उसे निकाल दीजिए और अब उस पर प्रतिसक निकाल के हम बात करेंगे ठीक है धियान दिजिका तो यहां पर आप निकालना क्या है जी 48 whereas बोट डी को तो जिसको भी निकालना होता है उसे हम गुना करते हैं और यहां पर नीचे क्या होता है वह जो दिया हुआ है तो जितना दिया हुआ था अंतर उतना प्रतिसत के परावर निकालेंगे तो प्रतिसत कितना था तो 32 और 48 में 16 प्रतिसत का अंतर था इस प्रकार से लोग ऐसे सभी questions को कर सकते हैं दोस्तों ये वीडियो कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताईएगा और देखिए टाइप एट ध्यान दिजाने ये टाइप 7 था चुनाव संबंदित प्रस्न ताइप 8 जो आएगा वो जनसंख्या संबंदित प्रस्न होगा यानि कि दोवास पुर्व की जनसंख्या इतनी थी और 4 प्रतिसत के दर से ये जनसंख्या बढ़ रहा है तो आज की जनसंख्या और कमाल जनसंख्या कितनी होगी ऐसी सवाद जो है काफी पूछे जारा है और आप उसमें अटकते हैं तो मैं आपको बताऊंगा उसका भी क्या ट्रिक है क्या टेक्निक है जिससे आप सवालो को काफी आसानी से काफी सुविधा जनक तरीके से कर सकेंगे ठीक है